mkv format या matroska video file format क्या है matroska video file जिसे हम mkv videos file भी कहते हैं ध्यान रहे कि ये container file है याने इसके अंदर चीजे रहती है और साथ में ये picture, audio, subtitle, tracks सारी चीजों का एक डबा है, एक खान है एक mkv file एक matroska multimedia container format है जो videos के लिए use होता है, again mkv files ये audio और video का compression या संपीडन format नहीं है, ये एक container है, ये codec नहीं है, audio और video codec होते हैं वो नहीं है, ये एक container है याने कि इसके अंदर codec होते हैं और बाकी चीजे होती है, एक file जिसका extension.mkv है, वो आपका matroska video file है, याने matroska का .mkv extension होगा mkv एक open source याने कि खुला इसका code है, आपको available है, और ये ebml याने कि extensible binary meta language पर आधारित है mkv ये mov और avi आपने सुना होगा, उसी के समान है, उसी की तरह है, बस अंतर ये है कि इसका जो storage है वो थोड़ा बड़ा है, याने size इसका बड़ा है, जो mkv याने की matroska multi video container है, concept के हिसाब से, अवधारणा के हिसाब से, जो बाकी containers है जैसे avi, mp4, asf जिसे हम advanced systems format भी कहते है उनी के समान है, उसी की तरीके से है, अंतर क्या है, अंतर ये है कि पहली चीज़ ये open standard है, याने खुलावा स्तरोथ है इसका और इसको जो implement किया गया है, वहाँ पर भी आप ज़्यादा तर open source software देखेंगे, matroska file extensions, ये .mkv है अगर आप video का इस्तिमाल कर रहे हैं, जिसमें subtitles भी हो सकते हैं, और साथ में audio भी होगा, याने के पूरा आपको content मिलेगा, वी उसके बाद .mk3d है, जब अब 3D देखना चाहते हैं, उसके लिए stereoscopic video .mk3d, अब audio के वल अगर file देखें, तो .mka उसका extension होता है, जिसमें audio में भी subtitles हो सकते हैं, याने audio सुनते हुए आपको free standard है, क्योंकि ये GNU, L, GPL license के अंतरगत है, याने आपको कोई भी royalty का पैसा नहीं देना है, free है और अगर mkv का आप analysis या आप ये कहें कि playback की जो libraries हैं, इसके पीछे जो आपको काम करती हैं, वो जो है, वो BSD license, Berkeley software distribution license के तहत, अगर आप commercially इसका use करना चाहते हैं, तो वो आप आपको provide होती है, mkv इसमें क्या-क्या हो सकता है, audio है, video है, subtitles है, जो कि आपको शब्द दिखते हैं, ये साथ ध्यान रखिए, आपको single file में मिलेगा, अगर जो elements इसके अंदर है, audio video subtitles, अगर वो भी different type of encoding से रखे गए, तब भी आपको single file में मिलेगा, जैसे आपके पास एक m mkv file है, उसके अंदर h.264 video हो सकता है, और साथ में audio mp3 और aac हो सकता है, यानि कि कई तरह के permutation combination बन सकते है, audio video codec के, mkv description यानि data about data, meta data जिसे कहते है, क्या rating है, उस song की है, video की cover art, यानि उसका जो photo है, और साथ में अगर आपने कोई educational बनाया है, तो chapter points में मिलते है, mkv का ज जिसके अंदर ये सब चीज़े रखी होती है, ये बहुत सारे audio और video format को support करता है, इसी करण से ये सबसे ज़्यादा adaptive है, easy to use है, मतलब आराम से आप इसका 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 इस्तेमाल कर सकते हों, और ये बहुत सारी चीज़ों के साथ एक साथ चलता है, ये फाइदा है, mkv के और नुकसान क्या है, pros and cons के हम बात करते हैं, तो pros इसके फाइदे, पहली चीज़ जो मत्रोस का video file है, उसमें आती है, versatility, पहली चीज़, versatility, देखे, mkv जैसे मैंने आपको बताया, बहुत सारे codecs, यानि audio video codec, उसको support करता है, सबर्थन करता है, इससे क्या है, जितने भी media या players से maximum और जो devices से अलग अलग तरीके के, उसमें ये compatible है, वहाँ पर ये चलेगा, दूसरी चीज़ आती है, multiple streams, देखे, mkv में अलग अलग तरीके के video, audio और site में subtitle tracks, एक ही file में आपको मिलते हैं, यानि कि अगर आप अलग-अलग language के हैं, या फिर subtitle options चाहते हैं, तो mkv के उपर आप अलग-अलग languages में subtitle देख सकते हैं, और अपने हिसाब से चीज़ों को change कर सकते हैं, chapter support, अगर आप माल लीजे कोई chapter बना रहे हैं, उसमें अलग-अलग आपके key points हैं, वहाँ पर chapter points आपको मिल जाते हैं, ताकि जो user हो आसानी से अपने काम की चीज़ देख सके open source, mkv एक open source project है, इसका मतलब यह है कि जो community है, समाज, जो इसमें काम कर रहा है, वो बहुत बड़ी है, इसका मतलब हमेशा इसमें improvement होता रहेगा, इसमें हमेशा बढ़ोतरी होती रहेगी, update आते रहेगे, और दूसरी चीज़ यह है कि आपको पैसे की licensing का जो cost है, license का, जै इतने आसानी से file हैं खराब नहीं होती है, file में errors हो सकते हैं, इतने आसानी से खराब नहीं हो सकती है, तो इसको आप आराम से recover कर सकते हैं, और आराम से इसको play कर सकते हैं, मतलब यह error recovery में बहुत resistance है, बहुत बड़ी है, high video compression का मतलब क्या हुआ, कि इसका मतलब जब आप video का size कमें करेंगे तो इससे आपको क्या होगा कि जो size है वीडियो का वो कम हो जाएगा और आपकी quality भी आपको lose नहीं करनी पड़ेगी गुणवत्तों को भी दुक्सान नहीं पहुंचेगा MKV future proof है यानि यह इस तरीके से बनाया गया है इस तरीके से design किया गया है कि आगे के समय आप यही file जो आज बना रहे है वो use करेंगे तो outdated नहीं होगी वो खराब नहीं होगी आप उसको आगे भी उसी तरीके से इस्तेमाल कर पाएंगे अब disadvantages क्या है MKV के पहली चीज़ जो आती है वो है compatibility देखिए versatile है यह बहुत ज़्यादा use होता है लेकिन हर जगा universally accepted अभी नहीं है इसका मतलब अगर कई ऐसे आपके platforms है जहां पर आपको अलग से software की जुरुत पड़ेगी हो सकता MKV को आपको convert करना पड़े कई बार यह read ना हो दूसरी समस्या इसमें यह है file size देखिए अगर आपको अच्छी quality का वीडियो देखना है या audio सुनना है तो MKV file का size होता है बड़ा जैसे अगर MP4 या AVI से compare करें तो इसका size बड़ा होगा MP4 AVI क्योंकि इसके competitors कह सकते हो file size इसकी बड़ी होती इसका जो metadata support है metadata का मतलब होता है data about the data याने कि MKV के पास metadata support तो है लेकिन हर इसके लिए नहीं है तो कई ऐसे application है जहाँ पर लोग के लिए लोगों के यह वांचनी यह नहीं है लोग इसे इस्तमाल नहीं कर रहे है अगी बात आती है encoding और decoding कई ऐसे video editing software है वो शायद MKV को support ना करें हो सकता है आपको MKV को convert करना पड़े पड़े AVI या MP4 में इससे पहले कि आप edit कर सकें इसके अलावा जो hardware acceleration है क्योंकि जब भी आप video audio में जाते हैं तो वहाँ पर hardware का GPU का बड़ा roll आता है तो इसी लिए यहाँ पर थोड़ी से कमी इसमें लगती है बाकिक format से अगर compare करें तो DRM support क्या होता है DRM होता है Digital Right Management Support वो थोड़ा सा कम है इसका मतलब यह है कि अगर आप अपना copyrighted material material distribute कर रहे हैं या content को protect करने कोशिश कर रहे हैं वहाँ पर थोड़ी से समस्या आपको पेश आ सकती है लेकिन all in all बहतरीन format है